कांग्रेस के अंदर जिस तरह से उनकी प्राइम मिनिस्टरशिप का बाद जिस तरह से उनको नजरअंदाज किया गया, और कल भी मैंने एक ट्वीट में देखा, ये कांग्रेस की कोई ऑफिशियल सोशल मीडिया की ऑफिस बेयरर के ट्वीट से कांग्रेस के बाकी प्राइम मिनिस्टर्स की तस्वीर है लेकिन नरसिम्हा राव मिसिंग है, और उसमें मैंने टिप्पणी भी की। तो जिस तरह से उनको नजरअंदाज किया गया, जिस तरह से ह्यूमिलिएट किया गया, नरसिम्हा राव जी का देहांत का बाद उनकी बॉडी सोनिया गांधी जी ने 24 अकबर रोड पे आने के लिए नहीं गया। और ये मैंने अपने फादर की डायरी से मैंने पूछा, मैंने देखा कि मेरे फादर ने उनको बोला था भी कि आ, मतलब गेट खोल दीजिए, लेकिन वो बिल्कुल वो चुप रहे, मतलब कोई अलाउ ही नहीं किया। तो इस तरह से जो ह्यूमिलिएट किया, तो आज पीवी नरसिम्हा राव जी का आ, एक जो रिकग्निशन मिल रही है, जो उन जो डिजर्व करते हैं। और हैरानी की बात है, ये रिकग्निशन आ रहे हैं मोदी सरकार की तरफ से। प्रणब मुखर्जी जो कि एक लाइफ लॉन्ग कांग्रेस पर्सन रहे, उनका रिकग्निशन आया मोदी गवर्नमेंट से। पीवी नरसिम्हा राव जो कि कांग्रेस की प्राइम मिनिस्टर, कांग्रेस की प्रेसिडेंट रहे, उनकी रिकग्निशन आ रहे हैं मोदी सरकार की तरफ से। तो मैं ये बोलूंगी कि ये मोदी सरकार की बहुत ही बड़प्पन है, बहुत ही बड़प्पन है कि वो दूस, दूसरे पार्टीज के लोगों को भी सम्मान देते हैं। और इससे पहले गुलाम नबी आजाद, इससे पहले तरुण गोगोई, इनको भी सम्मान दिया गया, पद्म भूषण पद्म विभूषण दिया गया। तो ये कांग्रेस जो इंक्लूसिविटी की बात करते हैं, तो मुझे लगता है ये इंक्लूसिविटी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में किस तरह से एक ऑपोजिशन को भी सम्मान होना चाहिए, ये बात उनको मोदी सरकार से सीखनी चाहिए। कांग्रेस के अंदर जिस तरह से उनकी प्राइम मिनिस्टरशिप का बाद जिस तरह से उनको नजरअंदाज किया गया, और कल भी मैंने एक ट्वीट में देखा, ये कांग्रेस की कोई ऑफिशियल सोशल मीडिया की ऑफिस बेयरर के ट्वीट से कांग्रेस के बाकी प्राइम मिनिस्टर्स की तस्वीर है लेकिन नरसिम्हा राव मिसिंग है, और उसमें मैंने टिप्पणी भी की। तो जिस तरह से उनको नजरअंदाज किया गया, जिस तरह से ह्यूमिलिएट किया गया, नरसिम्हा राव जी का देहांत का बाद उनकी बॉडी सोनिया गांधी जी ने 24 अकबर रोड पे आने के लिए नहीं गया। और ये मैंने अपने फादर की डायरी से मैंने पूछा, मैंने देखा कि मेरे फादर ने उनको बोला था भी कि आ, मतलब गेट खोल दीजिए, लेकिन वो बिल्कुल वो चुप रहे, मतलब कोई अलाउ ही नहीं किया। तो इस तरह से जो ह्यूमिलिएट किया, तो आज पीवी नरसिम्हा राव जी का आ, एक जो रिकग्निशन मिल रही है, जो उन जो डिजर्व करते हैं। और हैरानी की बात है, ये रिकग्निशन आ रहे हैं मोदी सरकार की तरफ से। प्रणब मुखर्जी जो कि एक लाइफ लॉन्ग कांग्रेस पर्सन रहे, उनका रिकग्निशन आया मोदी गवर्नमेंट से। पीवी नरसिम्हा राव जो कि कांग्रेस की प्राइम मिनिस्टर, कांग्रेस की प्रेसिडेंट रहे, उनकी रिकग्निशन आ रहे हैं मोदी सरकार की तरफ से। तो मैं ये बोलूंगी कि ये मोदी सरकार की बहुत ही बड़प्पन है, बहुत ही बड़प्पन है कि वो दू, दूसरे पार्टीज के लोगों को भी सम्मान देते हैं। और इससे पहले गुलाम नबी आज़ाद, इससे पहले तरुण गोगोई, इनको भी सम्मान दिया गया, पद्म भूषण पद्म विभूषण दिया गया। तो ये कांग्रेस जो इंक्लूसिविटी की बात करते हैं, तो मुझे लगता है ये इंक्लूसिविटी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में किस तरह से एक ऑपोजिशन को भी सम्मान होना चाहिए, ये बात उनको मोदी सरकार से सीखनी चाहिए।